दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए बताने वाले हैं कैसी एप्लीकेशन से personal loan के लिए कैसे अप्लाई करते हैं। अगर आपके लिए लोन की ज़रूरत है तो इस एप्लीकेशन से आप अच्छा खासा लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो लोन के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपके लिए मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आपके लिए वॉच करना होगा। तो इसके मैं अबाउट सेक्शन में आ जाता हूं, तो बता देता हूं कि कैसी एप्लीकेशन आपके लिए कौन-कौन से लोन प्रोवाइड कराती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कैसी एप्लीकेशन है वो आपके लिए दो तरीके के लोन प्रोवाइड कराती है। सबसे पहले बात करते हैं कि वो आपके लिए personal loan provide कराती है, इंस्टेंट के इंस्टेंट personal loan दे देती है। और दूसरी बात यहाँ पर आपके लिए पे लेटर लिमिट है वो प्रोवाइड कराती है। एक हज़ार रुपये से लेकर चार लाख तक का लोन आपके लिए इस एप्लीकेशन से मिल जाएगा और ईजिली तरीके से आप इसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। आप देख सकते हैं कि ईजिली तरीके से यहाँ पर लिखा है ट्रांसफ़र टू बैंक अकाउंट, आसानी से आप इंस्टेंट के इंस्टेंट कर पाएंगे। तो यहाँ पर नीचे सभी जानकारी आपके लिए पढ़ लेनी है कि आपकी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, कि आपकी एज है वो इक्कीस साल होनी चाहिए। अगर अगर आपकी मंथली इनकम आपकी बारह हज़ार है तो आपके लिए अच्छा खासा इस एप्लीकेशन में लोन मिल जाएगा। आप आसानी से इसमें ईएमआई भी आप बना पाएंगे। तो एप्लीकेशन में कैसे लोन अप्लाई करते हैं चलिए उसके बारे में आपके लिए बता देते हैं। तो प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, यहाँ पर लिख लेना है कैसी personal loan app. उसके बाद इस एप्लीकेशन को कर लेना है ओपन। ओपन करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाता है तो आपके लिए कुछ देर का वेट करना है। उसके बाद ये आपके सामने इस प्रकार की प्रोसेसिंग चलने लगेगी। डाउनलोडिंग नीचे हो रही है, डाउनलोडिंग जैसे ही अपलोड पूरा हो जाता है आपके लिए कुछ देर का वेट करना है। उसके बाद आपके लिए क्या करना है, अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। नीचे की साइड में आपके लिए तो दोनों टिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए कुछ परमिशन है वो अलाउ करनी होगी। उसके बाद श्योर, श्योर लेट प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सभी परमिशन को अलाउ आपके लिए कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब कैसे में आप तीन तरीके से अकाउंट को बना सकते हैं। सबसे पहले आपके लिए मैं बता दूं कि अगर आपके पास लिंक्डइन है तो उससे भी अकाउंट बना सकते हैं, अगर आपके पास जीमेल आईडी है तो उससे भी बना सकते हैं और अपने फेसबुक अकाउंट से भी इसमें अकाउंट को बना सकते हैं और आसानी से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बनाने वाला हूँ दोस्तों अपनी जीमेल आईडी से अकाउंट, तो मैं बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। चलिए यहाँ पर बीच वाले ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार की प्रोसेसिंग चलने लगेगी। जैसे ही प्रोसेसिंग पूरी हो जाती है तो उसके बाद आपके मोबाइल नंबर में जो जीमेल आईडी ओपन होती हैं वो खुलकर सारी आ जाएंगी। जिस भी जीमेल आईडी से हम अकाउंट को बनाना चाहते हैं उसको आपके लिए सिलेक्ट करना होगा, तो मैं उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से फिर से प्रोसेसिंग चलने लगेगी। जैसे ही प्रोसेसिंग पूरी हो जाती है उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी। उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करना है या तो ऑटोमेटिकली ही फिलअप हो जाती है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर कुछ आपके लिए बेसिक डिटेल्स फिलअप करनी होगी, जैसे कि आपके लिए मैं बता दूं, अपना मोबाइल नंबर आपका आ जाएगा जो आपने अभी डाला था। उसके बाद यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा जो आपने नेम डाला था। अगर नहीं आया है तो नेम को डाल लेना। उसके बाद आप मेल है या फीमेल है वो जानकारी भरनी। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद यहाँ पर जैसे भी लिखा है एजुकेशन में आप क्या भरना होगा कि आप ग्रेजुएट हैं या आपने क्या कर रखा है। उसके बाद यहाँ पर पैन कार्ड नंबर, उसके बाद यहाँ पर जो आपका जो मतलब कि ऑनर है कि आप जो होम का जो रेंट पे रहते हैं या आपका खुद का घर है वो यहाँ पर स्टेटस भरना होगा। उसके बाद यहाँ पर पिन कोड भरना होगा अपने एरिया का। पिन कोड भरने के बाद में नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। पिन कोड भरने के बाद में आपके सामने आपके लिए क्या करना है, नीचे की साइड में स्क्रॉल करते ही अपनी सिटी को भरना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप कौन है, सेल्फ एम्प्लॉय हैं या सैलरीड हैं वो भरना होगा। उसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉय नेम भरना होगा। उसके बाद वर्क आप कहाँ करते हैं वो भरना होगा, वर्क ऑफ साइंस। उसके बाद यहाँ पर डिसीजन भरना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो मंथली इनकम आती है, मतलब कि जहाँ भी आप जॉब करते हैं वो आपके लिए कैश में मिलती है या चेक में मिलती है या डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में आती है, वो यहाँ पर फिलअप करना होगा। उसके बाद नीचे की साइड में आपके लिए स्क्रॉल करना है। जैसे आप नीचे की साइड में स्क्रॉल करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर नीचे की साइड में आपके लिए क्या करना है, नेट मंथली आपकी इनकम कितनी है वो फिलअप करनी होगी। उसके बाद टिक के ऑप्शन पे क्लिक करके सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सेव के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर लिखकर आ जाएगा हुर्रे और यहाँ पर लिखकर आ जाएगा दोस्तों नीचे की साइड में आपकी लिमिट लिखकर आ जाएगी। जितनी भी लिमिट आपके लिए मिली होगी वो यहाँ पर शो होती होगी। मतलब कि बता रहा है कि हम ढाई लाख तक का लोन इस एप्लीकेशन से आप अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल हैं आप ढाई लाख तक के लोन को अप्लाई करने के लिए। तो इस लोन को लेना चाहते हैं तो ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर कह रहे हैं कि आपको एक एम पिन बनाना होगा। दोस्तों आपके लिए बता दूं कि एम पिन क्या होता है। एम पिन दोस्तों जब भी आप बनाते हैं तो एक सिक्योरिटी पिन होता है। जैसे कि आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो वो पिन डालेंगे तभी एप्लीकेशन ओपन होगी, वरना एप्लीकेशन ओपन नहीं होगी। तो इस केस में जैसे कि कोई भी दूसरा व्यक्ति है वो आपका एप्लीकेशन ओपन करता है तो वो ऐसे नहीं कर पाएगा जब तक उसको एम पिन नहीं पता होगा। तो यहाँ पर आपके लिए अपना एम पिन बनाना होगा। तो एम पिन बनाने के लिए आपके लिए क्या करना है, तो दोस्तों एम पिन बनाने के लिए अपने यहाँ पर मदर का नेम है वो फिलअप करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके लिए क्या करना है, नीचे की साइड में आपके लिए प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। जैसे हम प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना पिन को बनाना होगा। चार अंक का आप कोई भी पिन बना सकते हैं, कोई भी अंक आप डाल सकते हैं। उसके बाद साइड पिन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। कन्फर्म पिन डालना है, दोबारा से वही पिन डालना है। उसके बाद कन्फर्म पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर टिक के ऑप्शन पर क्लिक करके I accept के ऑप्शन पर क्लिक करके प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। ऊपर की साइड में आपके लिए इस प्रकार का एक कट का ऑप्शन मिल जाएगा, क्रॉस का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब जितना भी लोन अमाउंट आप लेना चाहते हैं वो यहाँ पर आपके लिए फिलअप करना होगा। जैसे कि आप जितना भी लोन लेना चाहते हैं, जैसे कि ढाई लाख का आपका लोन खुला है, आप पचास हज़ार लेना चाहते हैं तो पचास हज़ार यहाँ पर फिलअप कर दीजिएगा। अगर आप एक लाख लेना चाहते हैं तो एक लाख उस यहाँ पर फिलअप कर देंगे। जितना भी लोन अमाउंट वहाँ पर खुलकर आया है उतना ही कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर भर लेना, उसके बाद टिक के ऑप्शन पे यहाँ पर ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर अपना करंट एड्रेस आपके लिए फिलअप करना होगा। दोस्तों करंट एड्रेस में आपके लिए क्या क्या फिलअप करना है यहाँ पर आपके लिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपका जो होम है वो आपका ऑनर है, उसके मतलब आप जो, जो आपका जो घर है वो आप उसके खुद का घर है या आप कहीं रेंट पे रहते हैं, वो यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी फैमिली, फैमिली में फिलअप करना, आप फैमिली में रहते हैं, कैसे रहते हैं, अपनी अपनी फैमिली के साथ रहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस भरना होगा जो आप जहाँ रहते हैं। उसके बाद आपके लोकल एरिया, आपका पिन कोड, यहाँ पर आपकी सिटी और यहाँ पर आपका स्टेट भरना होगा। उसके बाद आपके सामने, आपके सामने नीचे की साइड, ऊपर की साइड में सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देना है। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब आपके लिए दोस्तों बता दूं कि आपकी, आपकी जो यहाँ पर डिटेल्स है वो अभी पूरी कंप्लीट नहीं हुई। जैसे कि आपकी पर्सनल डिटेल्स है वो तिहत्तर परसेंट हुई है, आपकी एम्प्लॉय डिटेल्स है वो पचपन पर मतलब कि पचास परसेंट हुई है और आपकी बैंक डिटेल्स बिल्कुल भी नहीं भरी गई है। और यहाँ पर फोटो अप्रूव मतलब कि आपके जो Aadhaar card का फोटो, पैन कार्ड का फोटो है अपलोड नहीं हुआ, तो सभी डिटेल्स आपके लिए फिलअप करनी होगी। तो सभी डिटेल्स फिलअप करने के लिए मैं एम्प्लॉय के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। एम्प्लॉय के ऑप्शन पे क्लिक करते ही मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाता है। जैसे ही इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है तो यहाँ पर आपके लिए सभी डिटेल्स को भर लेना है। एम्प्लॉय टाइप भरना है, एम्प्लॉय टाइप में नेम भरना है, आपके लिए ऑफिशियल ईमेल एक भरनी है, वर्क आप किस डेट में करते हैं, कहाँ कहाँ करते हैं वो इस डेट भरनी है। उसके बाद आपकी मंथली इनकम कितनी है, सैलरी आपके लिए आपकी ट्रांसफ़र कैसे डायरेक्ट ट्रांसफ़र होती है, कैश में मिलती है वो भरना है। उसके बाद जॉब फैक्शन भरना है, उसके बाद यहाँ पर आपको डिसीजन भरना है, उसके बाद वर्क यहाँ पर भरना है, उसके बाद यहाँ पर जो भी जानकारी है वो भर लेनी है। उसके बाद सेव के ऑप्शन पर ऊपर की साइड में क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब आपके लिए अपनी बैंक डिटेल्स भरनी होगी, जिसमें जिस बैंक में आप अपना लोन लेना चाहते हैं, जितना भी लोन आपको लेना चाहते हैं वो किस बैंक में लेना चाहते हैं वो यहाँ पर बैंक भरनी है। उसके बाद आप यहाँ पर क्या करना है, बैंक का नेम भरना है। उसके बाद bank account number, confirm bank account number, उसके बाद आपके लिए आईएफएससी कोड और उसके बाद यहाँ पर लिखा है U मतलब कि यूपीआई ऑप्शनल है तो आप यहाँ पर नहीं भरेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है और भर देंगे तब भी कोई बात नहीं है। तो उसके बाद आपके लिए ऊपर की साइड में सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपके लिए क्या करना है, यहाँ पर भरना है कि आपकी जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर रिक्वायरमेंट मांगी जा रही है। तो यहाँ पर प्रोफाइल में आपके लिए प्रोफाइल में पैन कार्ड का फ़ोटो अपलोड करना होगा, उसके बाद Aadhaar card का फ़ोटो अपलोड करना होगा, उसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉय टाइप और यहाँ पर सैलरी सैलरी सैलरीड है, आप सैलरी की जो स्लिप है वो अपलोड करनी होगी। उसके बाद नेट बैंकिंग का जो रिक्वायरमेंट है वो भरनी होगी। उसके बाद यहाँ पर ऑफिशियल जो पॉइंट जो है ऑप्शनल है, जो ऑप्शनल है उनको आप छोड़ सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। वरना आप देखो जो दोस्तों रिक्वायर लिखा, जो रिक्वायर लिखा है वो आपके लिए भरना ही भरना है। जैसे कि बैंकिंग बैंक की जो रिक्वायर है इसको आपके लिए भरना ही भरना है। तो यहाँ आपकी सभी डिटेल्स भर लेना। उसके बाद ऊपर उसके बाद जैसे ही आप सभी जानकारी भर देते हैं उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपकी सभी डिटेल्स है वो 100% कंप्लीट हो चुकी होगी। जैसे ही 100% कंप्लीट हो जाती है उसके बाद में आपके लिए क्या करना है, नीचे की साइड में आपके लिए एक ऑप्शन मिल जाएगा गेट लोन का, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपके लिए बहुत सारे ऑफर दिए जाएंगे जिससे आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मेरे केस में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे ये दोस्तों 1 लाख तक का लोन अप्रूवल मिला है। इसको मैं आसानी से यहाँ पर जो क्रेडिट लिमिट है वो है 1 लाख तक की, इसको मैं यहाँ पर आसानी से अप्लाई कर पाऊँगा। आपके लिए दिखा देता हूँ, बहुत सारे ऑफर मिले हैं, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। ऐसे ही आपके लिए ऑफर मिले होंगे। जो यहाँ पर डेढ़ लाख डेढ़ मतलब कि डेढ़ साल के लिए मुझे लोन मिल रहा है। यहाँ पर दोस्तों 2.5 लाख तक का लोन है, यहाँ से आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। ऐसे ही यहाँ पर दोस्तों 1 साल के लिए मिल रहा है, तीन तीन सौ साठ दिन के लिए 2 लाख तक का लोन मिल रहा है, आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। ऐसे ही सारे ऑफर आपके सामने खुलकर आते होंगे। तो जो भी लोन आप अप्लाई करना चाहते हैं उसको लिए आपके के लिए क्या करना होगा, जैसे कि अब मैं मेरे केस में मैं यहाँ पर क्रेडिट लिमिट अप्लाई करना चाहता हूँ। दोस्तों आपके लिए सबसे अच्छी बात बता दूँ कि इस एप्लीकेशन में जो क्रेडिट लिमिट है, अगर आप इसको अप्लाई करते हैं 1 लाख तक की क्रेडिट लिमिट है, अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो इस लिमिट से आप शॉपिंग भी कर पाएंगे और ईजिली तरीके से इसको आप अगर आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी कर पाएंगे। तो इसको लेने के लिए मैं यहाँ पर इस अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करते ही मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर अपनी आपके लिए मेल आईडी को डालना होगा, वेरिफिकेशन करना होगा। अगर पहले ही डाल दी होगी तो आपके लिए स्किप कर देना है और अगर नहीं डाली है पहले तो आपके लिए यहाँ पर ईमेल ईमेल आईडी डालकर वेरिफिकेशन कर देना है। आपके मेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगी, ओटीपी डालकर यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर वेरिफिकेशन कर देना है। वेरिफिकेशन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर बोल, दोस्तों बोल रहे हैं कि अगर आप पाँच हज़ार लोन लेना चाहते हैं तो पाँच हज़ार की क्रेडिट लिमिट ले, ले सकते हैं। अगर आप दोस्तों बावन हज़ार का लेना चाहते हैं तो बावन हज़ार का भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं केवल की केवल दस हज़ार की क्रेडिट लिमिट के लिए अप्लाई करूँगा। क्रेडिट लिमिट है वो क्रेडिट लाइन है वो ओनली दस हज़ार के लिए अप्लाई करूँगा। तो यहाँ पर मैं दस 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 हज़ार कर लेता हूँ। उसके बाद दस हज़ार करने के बाद अप्लाई के ऑप्शन पर नीचे की साइड में मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। इंटर योर नेम, आपके लिए अपना नेम भरना है। उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर माई कैश के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। माई कैश के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जैसे ही इस प्रकार का इंटरफेस बैक होकर आ जाता है तो आपके लिए कुछ देर का वेट करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों माई कैश का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाता है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि आपके लिए इस ई ई लोन एग्रीमेंट करना होगा। अगर आप दस हज़ार तक का लाइन क्रेडिट लाइन लिमिट है उसको ले रहे हैं तो आपके लिए ई मतलब कि ई साइन अप एग्रीमेंट करना होगा। तो एग्रीमेंट करने के लिए आपके लिए इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। नीचे की साइड में आपके लिए आधार कार्ड इस पर क्लिक कर देना है। आधार कार्ड वेरिफिकेशन के लिए इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डालना है, टिक के ऑप्शन पे क्लिक करना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी जो आपके आधार कार्ड से लिंक है, उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करना है। वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। आपको दस हज़ार तक की लिमिट यहाँ पर मिल चुकी है। ऊपर देख सकते हैं कि आपकी क्रेडिट लिमिट है वो दस हज़ार तक की अवेलेबल है और इसकी एक्सपायरी डेट यहाँ पर देख सकते हैं जो आपकी आती होगी वो एक्सपायरी डेट भी यहाँ पर आप देख सकते हैं आसानी से। उसके बाद आपके लिए दोस्तों बता दूं कि यहाँ पर इस लिमिट से आप यहाँ पर शॉपिंग कर सकते हैं मिंत्रा में, फिर यहाँ पर मतलब कि अमेज़न वगैरह है, जो भी फ्लिपकार्ट वगैरह है और उबेर वगैरह है, इसमें सब में शॉपिंग आप कर सकते हैं। अब आप सोच रहे हैं कि अगर आप मैं दस हज़ार तक की जो लिमिट है इसको मैं नब्बे दिन के लिए लेना चाहता हूँ, अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, तो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए आपके लिए अप्लाई का ऑप्शन मिल जाएगा। जी अप्लाई का ऑप्शन इस प्रकार से आता होगा नीचे की साइड में, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाता होगा। आपने जो भी बैंक मतलब कि ऐड की होगी इससे पहले वो आपकी इस प्रकार से आ गई होगी, आपकी बैंक का नेम आ चुका होगा। उसके बाद आपकी जो भी बैंक है वो उसका अकाउंट नंबर यहाँ पर आता होगा या जो भी डिटेल्स है वो आती होगी। उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में आपके लिए कन्फर्म का ऑप्शन मिल जाएगा, कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कन्फर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर बोल रहा है कि जैसे कि आपकी क्रेडिट लिमिट है वो दस हज़ार तक की है, अगर हम दस हज़ार से कम लेना चाहते हैं, एक हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार तक के बीच हम जितना भी अमाउंट अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप आसानी से कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं दस हज़ार करना चाहता हूँ तो दस हज़ार भी कर सकता हूँ, एक हज़ार करना चाहता हूँ तो एक हज़ार भी यहाँ पर कर सकता हूँ।
तो यहाँ पर मैं पूरे दस हज़ार लोन अप्लाई करना चाहता हूँ तो पूरे दस हज़ार कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में दस हज़ार करने के बाद नीचे की साइड में यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है कै, गेट कैश के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे हम गेट के उसके ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। Your name यहाँ पर आपके लिए भरना होगा। उसके बाद आपके लिए प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। आपका सक्सेसफुल यहाँ पर हो चुका है। आप आसानी से यहाँ पर अपने लोन आपने जो लोन लिया है वो इजी तरीके से आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। इसको आप चेक करना चाहते हैं कि आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हुआ नहीं हुआ है तो माई कैश के ऑप्शन पे जाकर आप आसानी से देख पाएंगे। यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर मतलब कि थोड़ी देर में आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से इस एप्लीकेशन से आप लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और क्रेडिट लिमिट के भी लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। अगर वीडियो आपके लिए पसंद आई हो और अगर आपके लिए कोई भी दिक्कत आ रही है इस एप्लीकेशन में तो मुझे कमेंट सेक्शन में आपके लिए ज़रूर बताना है। मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद दोस्तों।